शिखा, आजकल ये Crimes कितने बढ़ गए हैं। ऊपर से ऐसे ऐसे टर्म्स यूज करते हैं, कहीं पे Arrest हो रहा है, कहीं पे डिटेंशन हो रहा है, कहीं judicial custody में भेज रहे हैं। यार ये सब पढ़ के ना मैं तो बहुत कंफ्यूज हो जाता हूँ।
हाँ यार, ये सारे टर्म्स बहुत कंफ्यूजिंग साउंड करते हैं, पर है नहीं। चलिए आज के इस वीडियो में डिस्कस करते हैं कैसे। हेलो एवरीवन, मैं हूं शिखा और आप देख रहे हैं फिनोलॉजी लीगल। आज के इस वीडियो में हम चार बहुत इंपॉर्टेंट टर्म्स डिस्कस करेंगे, जो है Arrest, Custody, Judicial Custody और Police Custody. हम ये जानेंगे कि आखिर इन चारों टर्म्स में डिफरेंस क्या होता है। सबसे पहले ये समझते हैं कि किसी इंडिविजुअल को Arrest करने का पर्पस क्या होता है। तो फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी ने कोई क्राइम कमिट किया है तो पुलिस उसे Arrest करती है ताकि वो फर्दर कोई क्राइम ना कमिट करे या फिर एविडेंस के साथ टैम्पर ना करे। ये होते हैं दो रीजंस। तो Arrest और Custody ये दोनों टर्म्स काफ़ी synonymous साउंड करते हैं पर होते नहीं हैं। Arrest पहला स्टेज होता है और Custody दूसरा स्टेज। अगर किसी ने कोई क्राइम कमिट किया है तो पुलिस उसे पहले Arrest करेगी, उसकी लिबर्टी को रिस्ट्रेन करेगी, उसके बाद उसे किसी अथॉरिटी को सौंपेगी, जो कि हो सकती है judicial custody या Police Custody. अब इस लाइन को ध्यान से सुनिएगा, हर Arrest में Custody होती है पर हर Custody में Arrest नहीं। चलिए इसे समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी ने कोई क्राइम कमिट किया और वो magistrate के सामने जाके खुद ही सरेंडर कर दिया, अपना गुनाह खुद ही कबूल कर लिया, तो इसमें Custody तो हुई पर Arrest नहीं। इसलिए हर Arrest में Custody होती है पर हर Custody में Arrest नहीं। ये होता है Arrest और Custody में डिफरेंस। तो अब ये जानना बहुत इंपॉर्टेंट है कि Custody भी दो टाइप की होती है, एक होती है Police Custody और एक होती है Judicial Custody. तो अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर ये कौन डिसाइड करता है कि एक इंडिविजुअल Police Custody में रहेगा या Judicial Custody में। तो अगर किसी इंसान ने कोई क्राइम कमिट किया है और पुलिस उसे Arrest करती है तो magistrate के पास ये अथॉरिटी रहती है ये डिसाइड करने की कि इस इंडिविजुअल को Judicial Custody में रखा जाए या Police Custody में। चलिए अब इन दोनों टर्म्स को डिटेल में डिस्कस करते हैं। तो अब देखते हैं कि Police Custody और Judicial Custody में डिफरेंस क्या होता है। तो Police Custody मतलब अगर किसी इंसान ने कोई क्राइम कमिट किया है तो पुलिस या इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी उसे Arrest करती है ताकि वो आगे कोई ऑफेंस ना कमिट करे और अपनी Custody में ले लेती है, मतलब उसे पुलिस स्टेशन लॉकअप में रखा जाता है, ना कि जेल में। वहीं Judicial Custody में सस्पेक्ट को सीधा जेल भेजा जाता है, मतलब उसकी अथॉरिटी magistrate के पास रहती है, ना कि पुलिस के पास।
अब देखते हैं तो आखिर कितने टाइम तक पुलिस या magistrate एक इंसान को अपनी custody में रख सकती है। Police custody में सिर्फ पुलिस के पास अथॉरिटी रहती है और अगर पुलिस किसी सस्पेक्ट को arrest करती है तो सेक्शन 57 CrPC के अंदर 24 घंटों से ज़्यादा पुलिस उसे नहीं रख सकती, भले ही इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट हुआ हो या नहीं, और उसे magistrate के पास प्रोड्यूस करना ही पड़ता है। पर magistrate की परमिशन के साथ सस्पेक्टेड पर्सन को 15 डेज तक police custody में रखा जा सकता है। वहीं judicial custody 90 डेज तक एक्सटेंड हो सकती है अगर ऑफेंसेस 10 साल से ज़्यादा के लिए पनिशेबल है, जैसे मर्डर या रेप, और 60 डेज तक बाकी ऑफेंसेस के केस में। Police custody में पुलिस अक्यूज को बिना magistrate या जज के परमिशन के इंटरोगेट कर सकती है। वहीं judicial custody में बिना magistrate की परमिशन के पुलिस इंटरोगेट कर सकती है, पर अगर कोर्ट को ये लगे कि इंटरोगेशन ज़रूरी है तो वो अलाउ कर सकती है judicial custody में भी पुलिस को इंटरोगेट करना। Police custody में सिक्योरिटी पुलिस देती है और judicial custody में सिक्योरिटी जज या magistrate देते हैं। तो ये थे कुछ डिफरेंसेस Police Custody और judicial custody में। तो अब तक अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है और ऐसे ही और सिंप्लीफाइड वे में आपको कॉन्सेप्ट समझने हैं तो आप learn dot phrenology dot in में जाके हमारे कोर्सेज को चेकआउट कर सकते हैं। अब तक हमने डिस्कस किया है arrest, custody, police custody और judicial custody, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं इन्वेस्टिगेशन से रिलेटेड। अब हम दो और कॉन्सेप्ट डिस्कस करेंगे जो है detention और remand. कई लोगों को ये लगता है कि किसी को arrest करना और किसी को डिटेन करना Same चीज़ होती है, पर ऐसा है नहीं। Detention तब किया जाता है जब पुलिस को रीजनेबल सस्पिशन रहता है कि एक इंसान ने क्राइम किया है, वो इंसान उस क्राइम के लिए चार्ज नहीं होता। वहीं अगर हम arrest में देखें तो arrest में स्ट्रॉन्ग एविडेंस रहते हैं और उस क्राइम के लिए उस इंसान को चार्ज किया जाता है। ये होता है detention और arrest में डिफरेंस। कई बार इनिशियल detention के चलते किसी को arrest किया जा सकता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर पुलिस को लगता है कि किसी इंडिविजुअल के पास ड्रग्स है, उसे रीजनेबल सस्पिशन है कि इस इंडिविजुअल के पास ड्रग्स है, तो वो उसे डिटेन करेगी और आगे जाकर अगर उसे लगे कि हाँ उसे ड्रग्स मिल जाते हैं उस इंसान के पास, तो वो उसे जाके arrest करेगी। ये होता है arrest और detention में डिफरेंस। तो जो लास्ट टर्म हम डिस्कस करेंगे वो है remand. याद है मैंने बताया था कि अगर पुलिस किसी इंसान को arrest करती है तो वो 24 घंटों से ज़्यादा उसे बिना magistrate के परमिशन के लॉकअप में नहीं रख सकती। इन केस पुलिस को और टाइम चाहिए इन्वेस्टिगेशन के लिए। फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी मर्डर केस में पुलिस को मर्डर वेपन ही नहीं मिला 24 घंटों के अंदर, तो वो magistrate के पास जाके और टाइम मांग सकती है।
magistrate को अगर ये लगता है कि हाँ रीजनेबल ग्राउंड्स है तो वो पुलिस को 15 डेज का पुलिस रिमांड दे सकती है। सिर्फ एक magistrate के पास अथॉरिटी रहती है पुलिस रिमांड या जुडिशियल रिमांड देने की, पर पुलिस किसी भी इंसान को बिना रीजनेबल ग्राउंड के 24 घंटों से ज़्यादा लॉकअप में नहीं रख सकती और अगर वो ऐसा करती है तो उसे इलीगल कन्फाइनमेंट कहा जाता है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट राइट होता है एक arrested पर्सन का। ऐसे ही और इंपॉर्टेंट राइट्स हमने इस वीडियो में डिस्कस किए हैं जो आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो ये था आज का वीडियो जिसमें हमने कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट और कंफ्यूजिंग टर्म्स डिस्कस किए। अगर ऐसे ही आप और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और आप हमें Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं at the rate Finology legal. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करना ना भूलें। Thank you.